आज मैं आप लुकसा शेयर कर रही हूँ ठेले वाली मटका मलाई कुलफी बनाने की रेसिपी और वो भी हम सिर्फ दो कप दूद से ठेट सारी कुलफी बना कर त्यार करेंगे और एकदम रबडी जैसी तो चली से बनाने स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैंने आपर एक कड़ाई लिए है और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन टेबल स्पन पाउडर शुगर और इसमें एक चोटा चमज पानी डाल देंगी अभी हमें चीनी को पकाना है इसको हमें डाक कलर नहीं करना है इसको हमें लो फ्लीम पर पकाना है जब तक पुलवी का टेस्ट है वह बहुत ही अच्छा आता है तो अभी जो चीनी है वह फिट से जमने लगी है इस टायम पर अब हमें इसमें डाल देना है दूद तो यहां पर मैं आधर एटर दूद जो इसमें डाल रही हूँ और यह मैंने आपर फोल क्रीम मिल्क लिया है अभी हम दूद को boil होने देंगे तो दूद को जब तक boil होने देना है जब तक इसकी जो quantity है वो थोड़ी से कमना हो जाए यानि कि आदे से थोड़ी ज्यादा रह जाए इतना हमें जोड़ी दूद को पकाना है तो अभी दूद में boil आ चुका है लेकिन अभी हमें जो है दूद को थोड़ा सा गाड़ा करना है तो इसलिए मैं इसको और पकाऊंगी तो जब तक हमार जो दूद है वो पक रहा है जब तक हम जो है इसकी तेयारी कर लेते हैं कुलफी को एकदम क्रीमी और रबडी जैसा बनाने के लिए तो इसके लिए मैंने आप आई एक बोल में वन फोर्ट का पानी लिया है और मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर और एक टेबल स्पून कौन प्लार आप चाहें तो दौनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ डाल सकते हैं मैंने आप दौन चीज़ें डाली हैं और जो कस्टर्ड पाउडर मैंने इसमें यूज किया है वो मैंने घर पर ही बनाया था आप चाहें तो इसका वीडियो मेरे चैनल पर देख सकते हैं और आप मैं इसमें डाल रहे ही हूँ 4 पालेजी बिसकेट इसमें अच्छा टेस्ट आयगा हमारी आइस क्रिम है आप ही तो कोई भी जिसमें कम फ्लिवर होता है वो बिसकेट इसमें डाल सकते हैं मैंने अब आप आले जी बिस्केट डाला है अभी हमने इन सबी चुछों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कोई भी लंप्स नहीं रहना चाहिए तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि यहांपर मैंने इसको अच्छी से मिक्स कर लिया है और कोल्फी में और अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैं डाल रही हूं इलाइजी तुटमेने चार इलाइजी goteryश करके इसमें डाल दिया है और को भी अच्छी से मिक्स कर लींगे तो जब तक हमने ये सब त्यारियां की है हमारा जो दूद है वो अच्छे से बॉइल हो चुका है अब देख सकते हैं थोड़ा सा थिक भी हो गया है क्रीमी हो गया है तो अब इस टाइम पे हम इसमें जो है अभी हमने जो कॉनफला और कस्टर पाउडर को मिक्स किया था वो इसमें डालेंगी तो मैंने कॉनफला और कस्टर पाउडर पानी में मिक्स किया था आप चाहें तो दूद में भी कर सकते हैं अब हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे तो थोड़ी दिर में आप देखेंगे जो दूद है वो काफी थिक हो जाएगा एकदम रबडी जैसा और इसकी मैं आपको एक पैचान भी पताऊंगी कि आपको इसको कैसे पैचानना है तो कोई भी एक स्पून लेना है और उसको जो है इस दूद में डालना है तो अभी जो दूद है वो काफी थिक हो गया है और आप मैं यापर एक स्पून इसमें डाल रही हूँ और यह देखिए इस पर जो है किस तरीगे की कोटिंग होनी चाहिए और जब मैं इसको उपर उंगली इस तरीगे से कर रही हूँ तो इसमें एक लाइन बन रही है इतना ही है मैं इसको थिक चाहिए अब यह थोड़ा कम मीठा था तो इसलिए मैंने इसमें एक टेबल स्पून पाउडर शुगर और डाल दिया है और दस पादामों को मैंने चॉप करके इसमें डाल दिया है आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग और भी ड्राइफूर्ट स्मेड कर सकते हैं अभी हम इसको एकदम अच्छे से ठंडा हो जांने देंगे और आइस्क्रीम को जमाने क्लिए मैंने इस तरीकी का कंटेनर लिया है अगर ना मिले तो उसका भी तरीका मैं आपको बताऊंगी अब मैंने इसमें जो है ये जो रब्डी वाले दूद है वो फिल कर दिया है और इसके उपर हम जो है इस तरीके से फॉयल पेपर लगा देंगे और इसको जमने के लिए फिजर में छोड़ देंगे 6-7 घंटे के लिए या फिर आप ओवरनाइट छोड़ सकते हैं मैं तो इसको ओवरनाइट छोड़ रही हूं और अगर आपके पास मोल नहीं है और इस तरीके का कंटेनर भी नहीं है तो आप जो है फॉयल पेपर से इजली बना सकते हैं ये कुलफी आप जो है इस तरीके से घर पर जो है इसके लिए मोल्ड बना सकते हैं कुलफी के तो मैं यहां पर फॉइलडी काहन गीं civ को वेसी इसको फूट कर देना है यह देखि यह अमोल बनकर त्यार होग्या है मैं पर फॉइलगा के मोल्क पत्सक्राइब कर दें तो बहुत यह वाले निपनल्द मोल्क बनाना त्यार होती है हमारी तो यहां पर मैंने यह फॉइल पिपर वाले मोल्ट में भी जो है रबडी वाला दूद्ध फिल कर दिया है और मैं जो है इसमें जो है यह स्टिक्स को लगा दूंगी और इनको भी हम जमने के लिए प्रेजर में छोड़ देंगे तो ओवरनाइट मैंने जो है इसको जमने के लिए छोड़ दिया था अभी हमारी जो आइस क्रीम है वो अच्छे से जम चुकी है जो कुल्फी है हमारी अब हम इसको डिमोल करेंगे तो डिमोल करने के लिए सबसे असान तरीका यह है कि बॉल में पानी ले और दस सेकेंड के ल चोड़ देगी साइट से अब हम जो है एक प्लेट में इस तरीके से इसको टैप करेंगे और इसमें मैं तूद्पिक लगा रही हूं तो यह हमारी बिल्कुल ठेले जैसी कुल्फी बनकर तियार होती है जैसी आप मार्केट में खाते है न ठेले वाली कुल्फी वैसे ही अब हम एक कुल्फी में से इस तरीके से चार पार्ट को कट कर लेंगे और यह हमारी ठेले वाली मटका मलाई कुल्फी बनकर तियार है बहुत ज़्यदा टेस्टी बनती है यह एकदम रब्डी जैसी लगती है खाने में बहुत ज़्यदा टेस्टी बनती है अब हम इसको जो है गानिश कर लेंगे तो यहां पर मैंने एक प्लेट में कॉलफी को रख दिया है और इसमें मैं चॉप की वे पिस्ता और थोड़ा सा केसर को ढाल रही हूँ और यह फॉइल पीपर वाली कॉलफी भी मैं आपको डिमोल्ड करके दिखाती हूँ तो यह दिखे कितनी एजीली यह डिमोल्ड हो रही है और बहुत ही अच्छी कॉलफी हमारी बनकर तियार हुई है बिल्कुल मार्केट जैसी तो अगर आपको यह मटका मलाई कॉलफी की वीडियो पसंद आयो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और मुझे कमेंट करके जरूर बता है रैस्पी आपको कैसी लगी तो चले फ्रेंट्स आप हम मिलते है नेक्स वीडियो में